राधे राधे जैसरी क्रिश्न कहानी संग्रे में हमारे सभी सोताओं का हार्दिक अविनंदन है बंदूओ मकर शंक्राती सूर्य का अपने पुत्र सनी देव के घर में प्रवेश करते ही यह पर्व हम मकर संक्राती के रूप में मनाते आ रहे हैं इसी दिन भगवान पुबन भासकर दच्छणाइन से उत्राइन में प्रवेश करते हैं और इसी दिन से देव लोक में देवताओं के दिन का शुभारंब होता है सीरिमत भागवत गीता में मकर संक्राती को बिहद पवित्र बताया गया है बैसे तो हिंदू धर्म में शुर्य उपाशना का वियत खास महत्व है और नित्त ही हम सुर्य देव को अर्ग दे उनकी उपाशना करते हैं फिर भी सुर्य उपाशना के लिए मकर संक्राती को बिहद खास पताया गया है सीत रित्तु के पॉस माह में भगवान ववन भासकर जैसे ही उत्रायन में कदम रखते ही पूरे देश में ये पर्व हर्ष उल्लास के साथ मनाया जाता है बैसे तो प्रति बर्ष ये फर्व 14 जनवरी को मनाया जाता है लेकिन विद्वानों की गड़ना के अनुसार कुछ वागवलिक परवर्तन के कारण कुछ बर्षों से ये फर्व 15 जनवरी को मनाया जाता है आईए जाने मकर संक्राती पर इश्नान दान का इतना खास महत्तु क्यों है पौरारिक मानिता की अनुसार सूर्देब जैसे ही दच्छिट दिसा से उत्तर दिसा की ओर रुक करती है देबताओं के दिन का सुभारम हो जाता है ऐसे में जो भी व्यक्ति इश्नान दान करता है तो उस व्यक्ति को इसका फल सोगुना बढ़कर फुने प्राप्त होता है अर्थात दानी को दान का फल सोगुना बढ़कर फुने प्राप्त हो जाता है इस दिन जो भी व्यक्ति घी कंबल दान करता है तो उसे अंत में मोच की प्राप्ती होती है। मकर शंक्राती के दिन ही स्वर्ग से गंगाजी भागीरत की कठोर्ट तपशा से प्रसन होकर धर्थति फर आएं, और भागीरत के पीछे पीछे चलकर भागीरत के साठ heterवे जो कपिल मुनी के स्राप से भस्म हो गए थे उनका गंगा के इस वर्स होते ही वे सबी भटकती आत्मा मोच्छ को प्राप्त कर लेती हैं शीरिमत भागवत पुराड की इस कथा के अनुसार सूर देव का अपने पुत्र सनी देव के काले रंग के कारड बे उन्हें वो इश्ने नहीं दे पाए जो अपने पुत्र यम्राज को उन्होंनी दिया इसी कारण सनी देव अपनी मा के साथ अलग रहने लगे और सनी देव अपने पिता से वैर्भाव रखने लगे उन्होंने कुपित होकर सूर देव को कुष्ट होने का स्राप दे दिया इदर सनी देव के स्राप से कुपित हो सूर्य देव ने उनके घर कुम्ब को जला कर नश्ट कर दिया सूर्य देव को कुष्ट रोग से फीडित देख यमराज कठोर तब करते हैं ताके पिता सूर्य देव कुष्ट रोग से मुक्ती पा सके घर जल जाने के कारण सनी देव और माता चाया अनेक कष्ट भोग रहे थे यमराज अपने सोतेले भाई और माता के इस कष्ट से बेहत दुखी थे क्योंकि सनी देव का घर कुम्ब जलने से सब कुछ जलकर नश्ट हो गया था यम्राज अपने पिता को समझा कर भाई सनी देव के घर जाने को राजी कर लेते हैं तब सूरिदेव फुत्र यम्राज को बचन देकर सनी देव के घर कुम्ब में जाते हैं पिता को दरवाजे पर देखकर सनी देव पिता के स्वावत के लिए काले तिल लेकर आए क्योंकि घर जल जाने पर एक मिट्टी के फात्र में रखे काले तिल ही सेस्प बचे थे सनी देव ने उनी से पिता की पूजा की प्रसंद होकर सूरी देव ने सनी देव को आसीरबात दिया कि तुमारा दूसरा घर मकर मेरे आगवन से धन धानी से फरफूड हो जाएगा काले तिलों के कारड ही सनी देव को पिता के आसीर वास से उन्हें अपना खोया बैबब पुने प्राप्त हुआ था इसलिए सनी देव को काले तिल अत्यदिक फ्रीर हैं मकर संक्राती को सूर्य देव अपने पुत्र सनी देव को उनका खोया बैबब पुने प्रदान करते हैं और सूर्य देव को सनी देव के प्रत दोरे बरताव करने का उन्हें ऐसास भी होता है उसी दिन से सभी सूर्य उपासना काले तिल दान बस सनी देव की फुजा का बिधान्त आरंब हुआ जो आज तक चला आ रहा है तो बंदु हो मकर संक्रान खास होने का यही मुख्य कारण है आप आपके परिबार पर शूर्य भगवान सहित सनी देव की क्रपाद रष्टी योही बरस्ती रहे इसी सुब कामना के साथ अगर आपको हमारी प्रस्तुती अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और सेयर अवश्य करें